अभी हाली में RBI ने एक बवाल चीज लांच की है, जिसका नाम है E-Rupy और लोग इसको लेके काफी ज्यादा confusion में है RBI का कहना है कि ये एक digital money है, जिसको आप use कर सकते हो सामान खरीदने के लिए बट लोगों का कहना है कि हम already एक ऐसा system use कर रहे हैं सामान खरीदने के लिए जिसको हम UPI बोलते हैं, मतलब QR code scan किया, payment कर दिया, मतलब Google पे, phone पे बगएरा तो फिर इस बवाल चीज को लाने की क्या जरूरत थी, इस E-Rupy को लाने की क्या आपसकता पड़ी actual में जरूरत है या नहीं, अभी आपको पता लगी जाएगा यार हम किसलिए बैठें आपे, बताने के लिए, just don't worry so मेरा नाम है रगू, और प्लीज वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक निवेदन है अगर वीडियो पसंद आए, तो पिलीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, I hope वीडियो पसंद आएगी तो इन सब पूर रखने साइड में और मुद्दे की बात में आते हैं तो बात कुछ ऐसी है कि यह E-Rupee और UPI payment यह दोनों ही अलग चीज़े हैं अब मुझे पता है आप लोगों confusion भी सबसे ज़्यादा यहीं है कि जब दोनों का काम सेम है तो फिर अलग कैसे हुई और जब काम चल रहा था UPI से तो फिर इस बवाल चीज़ को launch करने की क्या ज़रूत पड़ी अब सुनू, UPI या Net Banking में basically होता क्या है कि अगर आपने कोई सामान लिया और आपने अपना phone निकाला QR code discount किया और payment कर दिया, that's it, आपका काम खतम लेकिन आपको अंधाजा है कि इस पूरी process में कितने लोग involved हुए ये कितनी लंबी process है, let's suppose अगर मैंने कोई सामान खरीदा अब मैं UPI payment कर रहा हूँ, अपना phone निकाला अब आप notice करना कि कितने लोग इस पूरी process में involved है और क्या process हो रही है step by step, पहला तो मैं, क्यूंकि मैं payment कर रहा हूँ और दूसरा हो, जिसके पास मेरी payment जाएगी, यानि shopkeeper और तीसरा हो, जो मेरी payment, shopkeeper तक पहुँचाएगा, जिसको हम mediator बोलते है यानि जो app अपने आप phone में use करते हो, payment करने के लिए phone पे हो सकता है, ptm हो सकता है, google पे हो सकता है, कुछ भी हो सकता है मतलब, मैं आपके किसी का परचार नहीं करना हूँ, बस बता रहा हूँ आपको और इनके अलावा, background में दो चीज़ें और काम कर रही होती है एक तो मेरी bank, और एक उस shopkeeper की bank balance को counter करने के लिए, कि कितना पैसा किधर से आया और किधर गया क्योंकि उनको, आपके account को update भी तो रखना है कि कितना पैसा कम हुआ, आपके account में कितना पैसा जादा हुआ क्योंकि देखाने ही, आपने just payment करने के पाद, उपर से एक message आता है your account has been credited or debited by 5,500 तो भाई, इन सिर्फ इसी एक काम के लिए banks में हजारों machines काम करते हैं, चौक सो गंटे एक तो ये तरीका हो गया payment करने का, जिससे हम बहुत आसान समझते हैं like phone निकाला, QR code scan किया, और हो गया but actual में ये एक बहुत लंबी process होती है जैसा कि मैंने अभी आपको बताया और आपको अंदाजा भी नहीं होता कि इस process में कितने लोग involved है यानि ये information कितने लोगों के पास है कि आपने कितने पैसे किस इंसान को किस वक्त भीजी यानि information leak होती है इस process में अभी इसको यह ही छोड़ते हैं और दूफरा तरीका देखते हैं कि दूफरा तरीका क्या हो सकता है सामान खरीदने का यानि payment करने का physical money यानि वही अपना साधा सिंपल तरीका पैसे note निकाला दिया सामान लिया बात खतम यानि direct transition सामान लिया पैसे दिये बात खतम no bank no RBI कुछ नहीं किसी को भी कुछ नहीं पता third party app घंटा भाड में जाए मतलब direct transition clear cut payment पैसे निकाले सामान लिया रुपे दिया किसी को भी कुछ नहीं पता कि आपने कितने पैसे किस वक्त किस इंसान को दिये कोई record नहीं कोई कुछ नहीं लेकिन RBI ने यहीं पे दिमाग लगाया और इस E-Rupi को launch कर दिया यानि digital currency अब ये digital currency क्या है पहले इसको समझ लेते हैं actually digital currency एक करनिके का पैसा ही है जो हमारे जेब में रखा है बस वो digital form में है यानि हवा में है यानि एक E-Rupi is equal to एक equivalent है मतलब एक E-Rupi equivalence है हमारे एक रुपई के जो हमारे जेब में रखा है लेकिन RBI ने इसको बनाया क्यों इसके पीछे का क्या रीजन है इसको समझो देखो RBI note print करती है यानि physical currency जिसको हम use करते हैं इसको print करने में काफी खर्चा होता है बड़ी-बड़ी machines लगती है lever लगती है और वो note वाला कागज काफी costly होता है इन सारे खर्चों से बचने के लिए अब RBI ने note के बदले E-Rupi को issue किया है यानि digital currency जो एक तरीके का पैसा ही है लेकिन digital form में जिससे आप जो चाहो खरी सकते हो अब आप कहोगे इसमें अलग क्या है वहीं UPI वाला system बस यहाँ पे Paytm और Phone Pay की जगा है RBI का app यूज़ करना पड़ेगा वही system QR code को scan करो payment करो तो फिर इसमें अलग नया क्या launch कर दिया है इन लोग ने निकाला इन सब को सायर करते हुए आप डारेक्ट ट्रंजिशन कर सकते हो RBI के वालट के थिरू RBI का ये ए रूपी लांच करने का बस यही एक मकसद है यानि डिजिटल करन्सी आपके फॉन में एक RBI का app रहेगा RBI के वालट के नाम से उसमें रहेगा आप जब चाहो डारेक्ट ट्रंजिशन कर सकते हो किलियर कर ट्पेमेंट यासे फिजिकल मनी में आपके हो सीधा पैसा दिया सामान लिया कोई बैंक नहीं कोई थर्ड पार्टी आप नहीं कुछ नहीं किसी को भी कुछ नहीं पता रहेगा What essentially is the difference between UPI and this CBDC? You see, any UPI transaction involves the intermediation of the bank. So when I use a UPI app, you know, the message goes to my bank, my bank account gets debited, money gets transferred to the recipients, to the receivers, bank, his account gets credited and he gets a message in his mobile phone. So there is an intermediation of the bank in that process. In CBDC, just as paper currency, you go to a bank, let us say you are drawing some thousand rupees currency notes, you draw thousand rupees, keep it in your purse, you go to a shop, you have to pay five hundred rupees, you take out five hundred rupees and pay. Here also, you will draw the digital currency and keep it in your wallet, which will be basically your mobile phone. And when you go and make a payment in a shop or to another individual, it will move from your wallet to his wallet. There is no rooting or there is no intermediation of the bank. Now, if you have a bank account, you will have a bank account. And third party apps will be banned. Now, there are two questions. First, if our digital currency, which is the RBI, which is the wallet, which will be the interest of the bank, which will be the interest of the bank, like normally banks, let us suppose if our account is the bank, and our account is 10,000 rupees, then the bank will be the interest of the bank, which will be the fixed rupees. So this is the system of the bank, that this answer is not. which will receive andvere Randyر. As you can see, even if you need interest with the banks, you will spend some time, if you have a bank, the banks will not be right there. then the bank account is free through the bank account, and also the bank account is mandatory. हैं दोनों का काम ही एगी है hand to hand transition और दूसरा question क्या निकल के आता है कि अगर एक बार हम पना physical currency यानि नोट digital currency बना दिए यानि ए रूपी बना दिए तो फिर क्या दुबारा से हम digital को physical बना सकते हैं या फिर किसी ATM से निकाल सकते हैं तो इसका answer है हाँ यानि आप जब चाहो physical currency को यानि नोट को ई रूपी बना सकते हो और आप जब चाहो ई रूपी को नोट बना सकते हो बैंक जाके लेकिन आप इसको ATM से नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि ये physical form में है ये digital form में है और digital form कभी ATM से निकले गा क्या नहीं ना पहले इसके लिए आपको bank जाना पड़ेगा और digital को physical करवाना पड़ेगा फिर आप जब चाहो जैसे चाहो निकाल सकते हो यूज करो कुछ करो आज के लिए इतना ही मिलते हैं किसी next episode में I hope video informative लगा होगा और अगर लगा है तो please subscribe का बटन दबा दो या तब तक के लिए धन्यवाद और मिलते हैं किसी next video में